Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ rosted soyabean. आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी soyabean ke fayde और आप इसको किस तरह से खा सकते हैं और इसका प्राइस कितने का है। ये प्राइस कितने का मैंने लिया है, अमेज़ोन से मैंने लिया है। इसका एम आर पी सिक्स हंड्रेड है, पर ये सिक्स हंड्रेड का नहीं है, मुझे इसे कम में पड़ा है। तो मैं आपको बताऊंगी एंड में मुझे कितने का पड़ा है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के। सबसे पहले जो डॉक्टर सजेस्ट, मुझे भी डॉक्टर ने ही सजेस्ट किया है, उसके बाद ही मैं rosted soyabean मैंने मंगाया, क्योंकि मोस्टली ये कम मिलता है, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी, दोनों दोनों तरीके से बहुत ही कम मिलता है, पर अमेज़ोन पे मुझे आराम से मिल गया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के। जो डॉक्टर्स, मुझे डॉक्टर ने सजेस्ट किया है, तो डॉक्टर ने मुझे दो दो वजह से सजेस्ट किया है, एक तो दिल के लिए और एक ब्लड प्रेशर के लिए। वो हम जान लेते हैं किस तरह से। जो दिल की जो बीमारियां होती है उसको कम करने में, या किसी भी तरह से जो भी दिल की बीमारियाँ होती हैं, दिल के जो रोग होते हैं, किसी भी तरह के रोग होते हैं, तो उसको soyabean खाने उसको soyabean खाने की डॉक्टर्स सलाह देते हैं, जिससे कि दिल की बीमारियां जो होती है वो कम होती हैं। और सेकंड है ब्लड प्रेशर। यदि अगर आपको ब्लड प्रेशर है तो आपको ये soyabean ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि रोज़ soyabean खाने से जो आपका ब्लड प्रेशर होता है वो कम हो जाता है। उसकी जो प्रेशर जो ज़्यादा दिखाता है वो उसका जो ब्लड प्रेशर होता है वो थोड़ा कंट्रोल में आने लगता है। तीसरा सबसे, मुझे तो इन्हीं दो चीज़ों के लिए सजेस्ट किया था डॉक्टर ने, बाकी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और सबसे बड़ा तो ये है कि ये इसका फुल ऑफ प्रोटीन होता है। यहाँ पे इसका देखिए बताया गया है पर हंड्रेड ग्राम से, इसका न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन भी आपको दिया गया है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं पर हंड्रेड ग्राम के अकॉर्डिंग है। तो ये वन के जी का पैकेट है। और तीसरा आता है जो जिनकी हड्डियाँ बहुत कमज़ोर होती है, एक होता है ना कि थर्टी प्लस के बाद आप देखते हैं कि एड्स में आ, अपने काफ़ी प्रोडक्ट होते हैं, तो उससे अच्छा है कि आप soyabean खाएं। soyabean कई तरह से खा सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो जो हड्डियाँ कमज़ोर होती है किनकी, कईयों की, जिसे आवाज़ आने लगती है हड्डियों की बजने की, तो वो उसके उसके लिए भी आप soyabean का सेवन कर सकते हैं। और दूसरा होता है इसकी इसका soyabean का दूध और लस्सी भी बनती है। तो soyabean की जो लस्सी होती है उसको पीने से जो होता है पेट के जो कीड़े होते हैं वो मर जाते हैं। तो इसके दूध जो होता है वो कच्चे soyabean जो होते हैं उनसे बन बनाया जाता है। उसको मतलब आप भिगो के रखें, फिर उसको ग्राइंडर में निकालें, पीस लें, उसके बाद जो उसका दूध निकलता है उससे बॉईल करके आप लस्सी बना करके पी सकते हैं। ये तो हुआ इसके फ़ायदे। और इसको किस तरह से खा सकते हैं, पहले तो आप नॉर्मली इसको कच्चा ला करके, कच्चा तो बहुत ही आराम से मिल जाता है, कहीं भी आपको मिल जाएगा, तो उसको भिगो कर खा सकते हैं, स्प्राउट करके खा सकते हैं, और तीसरा ये है, इसको आप वैसे सब्जी और दाल के रूप में भी इसको आप खा सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा एक काफ़ी टाइम हम लोग यूज़ करते रहते हैं तो उससे थोड़ा टेस्ट इसका बहुत ही हटके है, अलग है, थोड़ा टेस्ट अच्छा है इसका। जैसे हम लोग डेली यूज़ करते हैं तो एक अल्टरनेट ऑप्शन हो जाता है कि हम सोयाबीन खा रहे हैं तो उसका टेस्ट थोड़ा सा बदल जाता है। तो इसलिए इसको भिगो करके, स्प्राउट करके, सब्जी बनाकर, या फिर एक लास्ट ऑप्शन जो सबसे अच्छा मुझे लगा है, इसको रोस्टेड ऑप्शन जो है ये आप खा सकते हैं, कहीं भी कैरी कर सकते हैं आप इसको आराम से। तो बिल्कुल ऑयली भी नहीं है, ड्राई रोस्ट है। तो मैं इसको दिखा देती हूँ क्योंकि मैंने एक इसका यूज़ किया हुआ है, तो इसलिए मैं आपको ये देखिए, इसको हम साथ साथ ओपन भी कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें जिप लॉक पैक है, ज़रूरी नहीं है आपको ये बाउल में डालना पड़े, इतना ही मैं खोल लेती हूँ। ये देखिए, और ये मैं आपको बाउल में डाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी है ये, खाने में भी बहुत अच्छा, इसका टेस्ट अच्छा है, इसलिए मैंने इसको दोबारा मंगाया। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें, और इसको आप एक बारी ट्राई करके ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करें। Thank you.